Akashvani दिल्ली से प्रस्तुत है कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत।
स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत के सभी श्रोताओं का कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत। स्वीकार करें शालिनी मित्तल का नमस्कार। पोलियो टीकाकरण और उन्मूलन के प्रति जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से विश्व पोलियो दिवस हर साल 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस साल ये 24 अक्टूबर 2023 को मनाया गया। इसका नारा था one day one focus ending polio. आइए इस विषय पर और जानकारी प्राप्त करते हैं chairman Rotary International India National Polio Plus Committee के चेयरमैन दीपक कपूर से।
आज विश्व में केवल दो देशों में पोलियो एंडेमिक है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। भारत में 13 जनवरी 2011 के बाद किसी भी बच्चे को पोलियो नहीं हुआ। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि पोलियो अभियान आरंभ होने से पूर्व भारत में प्रतिदिन 500 बच्चों को पोलियो होता था। विशेषज्ञों का कहना है कि भारत के सर्वेलेंस नेटवर्क दुनिया में सबसे सर्वश्रेष्ठ हैं। WHO और भारत सरकार के एनपीएसपी द्वारा पूरे देश के कोने-कोने से एएफपी ग्रस्त बच्चों के स्टूल सैंपलों को टेस्ट किया जाता है। साथ ही लगातार हमारी वर्ल्ड क्लास लेबोरेटरीज में इन्वायरमेंटल सैंपल्स की निरंतर टेस्टिंग की जाती है। सर्वेलेंस में रोटरी इंटरनेशनल के डेढ़ लाख से अधिक सदस्यों का भी भारत में बहुत बड़ा योगदान है। अफसोस की बात है कि आज भी पोलियोग्रस्त बच्चों को देश के कई भागों में सोसाइटी और उनके अपने परिवार द्वारा बहिष्कार किया जाता है। ये बहुत अफसोस की बात है, क्योंकि दोष उन बच्चों का नहीं बल्कि उनके माता-पिता का है, जिन्होंने समय पर अपने बच्चों को पोलियो की ड्रॉप्स नहीं पिलाई या टीके नहीं लगवाए। 24 अक्टूबर विश्व पोलियो दिवस है और इस रोज हमें ये प्रण लेना होगा कि हर पाँच वर्ष की आयु तक के बच्चे को पोलियो की दवा अवश्य मिले। ये दवा हर प्राइमरी हेल्थ सेंटर या पीएचसी में मुफ्त दी जाती है। इसके अलावा हर पाँच वर्ष तक की आयु के बच्चे को आने वाले पोलियो की एसएनआईडी और एनआईडी में पोलियो ड्रॉप्स ज़रूर पिलानी होगी।
अभी आप दीपक कपूर, chairman Rotary International India National Polio Club Committee से जानकारी प्राप्त कर रहे थे विश्व पोलियो दिवस पर।
आप सुन रहे हैं कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत।
श्रोताओं, गॉल ब्लैडर की पथरी छोटे छोटे पत्थर होते हैं जो पित्ताशय की थैली में बनते हैं। यदि इसका सही समय पर इलाज नहीं किया गया तो इसे निकालने के लिए बड़े ऑपरेशन की जरूरत हो सकती है। आइए सुनते हैं इसी विषय पर एक भेंटवार्ता, पित्त की थैली की पथरी का इलाज। हमारे विशेषज्ञ हैं doctor Shankar Kumar Gupta, general and laparoscopic surgeon, Indian Spinal Injury Centre, New Delhi. आपसे बात कर रही हैं शालिनी मित्तल। श्रोताओं, हम समय समय पर आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं। इसी तारतम्य में आज हमारा विषय है treatment of gall bladder stones, पित्त की थैली में पथरी का कैसे इलाज किया जा सकता है। और हमारे साथ स्टूडियो में है डॉक्टर शंकर कुमार गुप्ता। आप जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन हैं Indian Spinal Injury Centre, New Delhi में। तो सबसे पहले डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है Akashvani के स्टूडियो में आपका।
Thank you शालिनी जी, आपने मुझे इसके लिए इनवाइट किया आज।
डॉक्टर साहब, जैसा कि हमारा विषय है गॉल ब्लैडर स्टोन या पित्त की थैली में पथरी, तो सबसे पहला प्रश्न जो दिमाग में आता है, ये पथरी क्या है, होती क्यों है ये?
देखिए, शरीर में बहुत सारे ऑर्गन में स्टोन्स बनती है। जैसे पित्त की थैली में स्टोन है तो उसको गॉल स्टोन डिजीज बोलते हैं। किडनी में भी बन सकती है।
हम्म।
बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, मैंडिबुलर ग्लैंड है, सलेवरी ग्लैंड है, उसमें भी स्टोन्स बनते हैं। आज हम गॉल ब्लैडर स्टोन से रिलेटेड डिजीज़ के बारे में हम डिस्कस करेंगे।
जी। जी, तो ये क्या कारण होता है कि किसी किसी के शरीर में पथरी बनती है?
देखिए, इसके बहुत सारे रिस्क फैक्टर हैं।
हम्म।
जैसे मोस्ट कॉमनली जो हमारे में फोर एफ बोला जाता है, ये कॉमनली आपको फीमेल्स में कॉमनली मिलेगा, क्योंकि उनमें हार्मोनल्स जो एस्ट्रोजन के वजह से इसमें पित्त की थैलियों में स्टोन्स बनने की संभावना ज़्यादा होती है।
ज़्यादा होती है। हम्म।
ओबीज पेशेंट्स जो होते हैं उसमें कोलेस्ट्रॉल का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, उसमें भी स्टोन्स बनने की संभावना ज़्यादा होती है।
हम्म। हम्म हम्म।
प्रेगनेंसी में जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसमें भी आपको स्टोन्स बनने की ज़्यादा संभावना होती है।
हम्म। जी।
मोर देन फोर्टी ईयर के जो पीपल्स हैं उसमें भी कोलेस्ट्रॉल का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है compare to the young age, तो उसमें भी बेसिकली कोलेस्ट्रॉल के वजह से ही स्टोन्स का फॉर्मेशन गॉल ब्लैडर में होती है।
हम्म। हम्म हम्म। तो कोलेस्ट्रॉल के कारण हो सकता है कि जी, तो इसका मतलब है कि कोलेस्ट्रॉल लेवल को हमें चेक करते रहना चाहिए और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखना चाहिए। अच्छा, ये और बताइए कि इसके लक्षण क्या होते हैं, कैसे पता चलता है एक आम जन को कि मुझे पथरी है?
देखिए, मोस्ट कॉमनली जो सिम्टम्स होते हैं वो आपको अपर एब्डोमेन में, जो अपर ऊपर के तरफ की एब्डोमेन पार्ट होती है उसमें पेन होता है।
हम्म।
पेन जो होता है कॉमनली ये रेडिएट करता है पीछे की तरफ, बैक की तरफ। और कुछ लोगों में गैस का फॉर्मेशन, जैसे बहुत सारे हमारे जो ओपीडीज़ में आते हैं पेशेंट्स, उसमें वो हमेशा बोलते हैं हमें गैस का फॉर्मेशन हो रहा है और थोड़ा थोड़ा माइल्ड पेन होता है। तो उस तरह के पेशेंट्स को हम एडवाइस करते हैं कि आप इसके लिए किसी भी लोकल सर्जन्स या डॉक्टर से मिलें एंड उसका इन्वेस्टिगेशन कराएं।
जी, तो
तो बेसिकली पेन ही सिम्टम है इसका।
सिम्टम है। तो जब पेन होता है तो क्या अगर उनको पता लगता है कि मुझे पेन हो रहा है, कुछ कुछ समय तक होता रहेगा, कुछ ऐसा समय होगा, एक हफ्ता, दस दिन, कितने समय तक ये पेन?
देखिए, गॉल स्टोन डिजीज जो होता है ना, तीन फेज में होती है। एक सिंपल कॉलेलिथियासिस बोलते हैं, जिसमें आपको पेन स्टार्ट होगा और up to the five hour, thirty minute to five hour तक रहती है, तो वो सिंपल गॉल स्टोन डिजीज है, वो सबसाइड कर जाए, that's called as a colicky pain.
हम्म। हम्म।
दूसरा होता है उससे कॉम्प्लिकेटेड एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस, उसमें क्या होगा, आपकी पेन पाँच घंटे से ज़्यादा रहेगी और आपको फीवर भी हो जाएगा, वॉमिटिंग भी होगी। और तीसरा फेज ये होता है जो कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं, जिसमें कि पेशेंट को जॉन्डिस हो जाएगा, पेनक्रियाटाइटिस हो जाती है, कोलेंजाइटिस हो जाती है, तो वो कॉम्प्लिकेटेड है ये गॉल स्टोन्स के।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो ये कॉम्प्लिकेशंस पे मैं आगे बात करूंगी। पहले ये जानना चाहूँगी कि अगर कोई पेशेंट आपके पास आता है जिसको दर्द महसूस हो रहा है, तो किस तरह से इसका डायग्नोसिस, प्रोग्नोसिस बनाया जाता है और किस तरह से वो टेस्ट किए जाते हैं, कौन से टेस्ट होते
नहीं, देखिए, इसके इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस जो है प्राइमरी होती है अल्ट्रासाउंड होल एब्डोमेन। तो उसमें हम लोग अल्ट्रासाउंड से फाइंडिंग में डिटेक्ट हो जाती है नाइन्टी परसेंट से स्टोन्स जो गॉल स्टोन्स होते हैं वो रेडियोलूसेंट होते हैं, वो जो अल्ट्रासाउंड में मिल जाती है।
हैं? हम्म, हम्म। मिल जाते हैं।
कुछ ही ऐसे स्टोन्स है, टेन परसेंट स्टोन्स ऐसे होते हैं जो नहीं डिटेक्ट होता है अल्ट्रासाउंड में।
हम्म।
उसके लिए हम एक जांच होती है एम आर आई एब्डोमेन, जिसको एम आर सी पी बोलते हैं, वो करवाते
हम्म। तो आपने ये बताया कि टेस्ट जो है जनरली अल्ट्रासाउंड और एमआरआई, तो इसमें पता लग जाता होगा कि कितना बड़ा स्टोन है, क्या साइज़ है उसका।
हैं। जी, इससे पता चल जाता।
जी, तो ट्रीटमेंट का जो प्रोसीजर रहता है, कैसे इसका जो इलाज है वो कैसे शुरुआत होती है, कैसे किया जाता है?
देखिए, मेन ट्रीटमेंट है यदि पेशेंट को सिम्टम है तो ये सिम्टोमेटिक गॉल स्टोन डिजीज होते हैं। पहले तो ये जान लीजिए कि जो गॉल स्टोन्स होते हैं वो sixty to eighty percent silent stones होते हैं। पेशेंट रूटीन इन्वेस्टिगेशन के लिए जाता है, जांच करवाने के लिए अपनी, और अल्ट्रासाउंड कराता है, फिर उसे डिटेक्ट हो जाती है कि हमें स्टोन्स हैं। दूसरा होता है कि पेशेंट को सिम्टम के साथ ओपीडी में डॉक्टर्स के सलाह के लिए जा रहा है, वो कहा जाता है उसको symptomatic gall stone disease.
हम्म, हम्म।
Symptomatic gall stone disease में एक ही ऑप्शन होता है, आपको सर्जरी के लिए ही जानी होगी, जिसकी बहुत तरह के प्रकार की सर्जरी है।
जी, जी। अलग-अलग, ठीक है। तो आपने एक चीज़ ये बोली कि असिम्प्टोमेटिक भी हो सकता है और काफ़ी लोगों को होता है।
जी
तो जब चांस फाइंडिंग होती है, किसी और वजह से वो अपना अल्ट्रासाउंड या एमआरआई कराते हैं तो उन्हें पता लग जाता होगा कि मुझे ये भी है।
यस जी।
तो क्या उन्हें करना चाहिए, क्या उन्हें इसको छोड़ देना चाहिए क्योंकि वो तो कुछ सिम्टम दे नहीं रहा है, या उन्हें डॉक्टर के पास जाके?
देखिए, ये ये आप अच्छी सवाल है, क्योंकि ये सिम्टोमेटिक गॉल स्टोन यदि यंग एज में किसी को मिला, आप मानो कि ट्वेंटी ईयर के यंग पर्सन को कोई मेल है उसे डिटेक्ट हुआ है, तो उससे कभी कभी क्या होता है, गॉल स्टोन साइलेंट स्टोन्स जो होता है twenty up to the twenty five year तक आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं करेगा, लेकिन it's chance है कि ट्वेंटी फाइव ईयर के बाद आपको प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे ही आपको स्टार्ट होगा पे, पेन, तो उस टाइम में आपको सर्जरी करवानी होगी और कोई और इसका ऑप्शन नहीं होता।
ठीक है। हम्म।
कुछ ऐसे केसेज हैं जैसे डायबिटिक के पेशेंट्स हैं या कोई हाई डिजीज़ वाले पेशेंट है, सी के डी हैं, इस तरह के पेशेंट्स में में एसिम्टोमेटिक गॉल स्टोन को भी सर्जरी करवानी होती है, क्योंकि वो कॉम्प्लिकेट हो सकता है बाद में।
करवानी। अच्छा, तो आपने बताया पहले से भी हो सकता है, तो क्या ये हेरिडिटरी भी होता है, जन्म से होता है?
हाँ, ये भी कुछ परसेंटेज हैं, बहुत कम है, पॉइंट टू परसेंट के अराउंड से हैं, जो कि जेनेटिक भी आती फैमिली में हो सकता है, फैमिली में रन करते।
हम्म। अच्छा। हम्म। जेनेटिक भी हो सकता है, क्योंकि बहुत छोटे जब बच्चे होते हैं, एक तो वो बता नहीं पाते, दूसरे उनके टेस्ट भी कहाँ अल्ट्रासाउंड कोई कराता है बच्चे का।
इतना तो बच्चों में कॉन्जेनाइटल्स नहीं है, दैट्स कॉल्ड कॉन्जेनाइटल इसको बोलते हैं। हेरिडिटी ये हो गई फैमिली में रन कर रही है कि नहीं, तो बहुत ही कम एविडेंस है कि point one two point two percent से ऐसे केसेज हैं जिसमें कि फैमिली में मदर फादर को रहा तो बच्चों को भी हो सकता है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, तो हेरिडिटरी तो चांसेस कम है, तो क्या चांसेस होते हैं, क्यों हो जाता है? जैसे कोई खान पान हमारा लाइफस्टाइल गड़बड़ होता है, क्यों हो जाता है?
एक्चुअली मैं खान पान से ये बीमारी जो है खान पान से रिलेटेड ही है, क्योंकि हमारे जो इंडियन सिनेरियो में जो खान पान के है कि तली हुई चीज़ें खानी है, तो ये इसमें बेसिकली है कि आप फैटी फूड जो जितना भी आप खाते हो उसी की वजह से कोलेस्ट्रॉल का डेवलपमेंट होता है, और कोलेस्ट्रॉल ही ही एक कारण है जिसकी वजह से गॉल स्टोन्स बनती है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो
तो अगर कोई कोलेस्ट्रॉल अ, कम करना चाहे और उसको हो चुका है, तो क्या वो खाना कम कर दे, बंद कर दे, तो वो घुल जाएगा, वो खत्म हो जाएगा?
हाँ। नहीं, ये इस तरह कि खाने पीने से गॉल स्टोन यदि फॉर्मेशन हो चुकी है तो फिर वो घुल नहीं सकती है, लेकिन आप प्रिवेंट कर सकते हो।
नहीं होगा। हम्म। हम्म
आपको स्टोन्स नहीं है तो आप fat diets, high fibre diets, ये सब चीज़ें आप लेंगे तो आपकी हेल्दी डाइट रहेगी, तो आपको फॉर्मेशन कम होगा।
हम्म। कम होगा। डॉक्टर साहब ये भी बताइए कि ट्रीटमेंट कैसे कैसे अवेलेबल हैं? भारतवर्ष की ही बात करते हैं कि यहाँ पर हम क्या ट्रीटमेंट उनको प्रोवाइड कर सकते हैं, कुछ ऑप्शंस होंगे अगर कोई आता है आपके पास तो?
देखिए, हमारे भारत में तो बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं, वर्ल्ड लेवल की फैसिलिटी अवेलेबल हो गई है।
हम्म। हम्म।
जैसे पुराने टाइम में पहले ओपन सर्जरी होती थी जिसको ओपन कोलिसिस्टेक्टमी कहते थे, अब आउटडेटेड प्रोसीजर हो गया है।
हम्म।
उसके बाद आजकल लैप्रोस्कोपी जिसको की होल सर्जरी बोलते हैं, minimal access surgery, laparoscopy cholecystectomy हो गया।
जी।
आजकल रोबोट भी आ गई, रोबोटिक सर्जरी से भी करते हैं, सिंगल पोर्ट, डबल पोर्ट, बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं जिसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं।
हम्म हम्म।
आप ट्वेंटी फोर आवर के अंदर पेशेंट हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाता है और with in the seven days के अंदर में आप पूरी तरह से फिट हो जाएंगे आप किसी भी काम करने के लिए।
जी डॉक्टर साहब, थोड़ा सा तो आपने बताया कि डाइट बहुत ज़रूरी है, इसको कैसे बचाया जा सकता है, कुछ और आप इस पर रोशनी डाल सकते हैं?
बस इसमें है कि आपकी डाइट जो होनी चाहिए हेल्दी डाइट्स होनी चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
आपके डाइट्स में हरी सब्जियां, फ्रूट्स, ये सब चीज़ हाई फाइबर डाइट्स होनी चाहिए। कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए जो भी चीज़ें होती है वो चीज़ें आपको करनी होगी। फैट को, तली हुई चीज़ों को कम खानी है, मतलब एडिक्वेट अमाउंट में हर चीज़ का इम्पोर्टेंस है।
हम्म। हम्म।
फैट भी थोड़ा बहुत लेना है, ज़रूरी है, प्रोटीन भी ज़रूरी है, तो एडिक्वेट अमाउंट में बैलेंसिंग डाइट होनी चाहिए।
ज़रूरी है। हम्म। हम्म।
इतना नहीं कि आप फैट ले रहे हो अदर चीज़ें नहीं ले रहे हो।
तो डॉक्टर साहब, कई बार हम सुनते हैं कि किडनी में भी स्टोन बहुत कॉमन है, जैसे गॉल ब्लैडर में है, तो किडनी स्टोन और Gall bladder Stone दोनों की ही बात मैं पूछना चाहूँगी कि क्या कोई घरेलू नुस्खा है जिससे इसको ठीक किया जा सकता है?
देखिए, किडनी स्टोन्स के तो बहुत सारे नुस्खे हैं घर में। जैसे आप पानी एडिक्वेट अमाउंट में ढाई से तीन लीटर प्रतिदिन लोगों को पीना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप जैसे हेल्दी फूड्स आप लेते हो, हरी सब्जियां लेते हो, तो उससे किडनी स्टोन्स तो प्रिवेंट हो जाएंगे। कुछ ऐसी चीज़ें हैं सब्जियों में, कैबेज वगैरह है जो कि कुछ स्टोन्स फॉर्मेशन करता है किडनी स्टोन का, लेकिन ये गॉल स्टोन्स से कोई रिलेशन नहीं है।
हम्म। हम्म।
गॉल स्टोन्स में बस एक ही चीज़ है कि आपको हाई फैट डाइट नहीं लेनी है, इतना एडिक्वेट अमाउंट में ही लेनी है।
जी। डॉक्टर साहब, ये भी बताइए कि अगर कोई पेशेंट है जो आपने बताया सिम्टम्स वो फील कर रहा है, हमारे कोई लिसनर हो सकता है जिसको इस तरह के सिम्टम्स आ रहे हैं कुछ दिनों से, पर उसको ये लगता है कि एक डर भी होता है ऑपरेशन का कि जाएंगे तो पता नहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो क्या कोई कॉम्प्लिकेशन के चांसेस होते हैं इस तरह की सर्जरी में?
देखिए, कॉम्प्लिकेशन दो चीज़ से रिलेटेड होते हैं। एक तो है सर्जिकल कॉम्प्लिकेशन, ऑपरेशन के दौरान का कॉम्प्लिकेशन, एक पेशेंट से रिलेटेड है।
हाँ जी। हम्म।
जैसे पेशेंट कोई हेल्दी है, कोई कोमॉर्बिडिटी नहीं है, तो सर्जिकल कॉम्प्लिकेशन बहुत मिनिमल है। आजकल जो key hole surgery, minimal access surgery हो रही है, उसमें पॉइंट वन से वन परसेंट का चांस होता है बस कि कोई सीबीडी इंजरी हो गई, जिसको कॉमन बाइल डक्ट बोलते हैं, आंतों का इंजरी हो गया, वो सब चीज़ें हो सकती है।
हम्म।
और आप कोई भी सर्जरी में पॉइंट वन परसेंट का कॉम्प्लिकेशन हर चीज़ से रिलेटेड हो, चाहे वो एनेस्थीसिया से रिलेटेड हो, चाहे वो ड्रग से एलर्जी से रिलेटेड हो, या सर्जिकल कॉम्प्लिकेशन होता ही है।
हम्म।
रही बात दूसरा पार्ट अपन आते हैं इस पे, क्या कहते हैं, पेशेंट से रिलेटेड। अब जैसे पेशेंट है उसको बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, कोई किडनी डिजीज़ का है, कोई लीवर डिजीज़ का है, कोई डायबिटीज़ पेशेंट है, तो उस तरह के पेशेंट्स में थोड़ा सा नॉर्मल पेशेंट से ज़्यादा रिस्क फैक्टर होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये जैसे अभी कॉम्प्लिकेशन की हम बात कर रहे हैं, तो अगर कोई पेशेंट छोड़ दे सर्जरी कराना किसी भी कारण से, चाहे वो डर के कारण छोड़े या असिम्प्टोमेटिक है छोड़े, तो उसे क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है? कराए ही ना।
देखिए, मैंने पहले भी बताया कि मोस्टली जो स्टोन्स होते हैं एसिम्टोमेटिक टाइप के होते हैं, एट्टी परसेंट।
हम्म। हम्म।
यदि आप लॉन्ग टाइम के लिए छोड़ते हैं तो उसमें कॉम्प्लिकेशन हो सकता है कि आपकी स्टोन्स नीचे सीबीडी में आ जाएगी, जिसको कोलेडोकोलिथियासिस, आपको जॉन्डिस हो जाएगा, नीचे स्टोन्स आपकी फंस गई तो पेनक्रियाटाइटिस हो सकता है, कोलेंजाइटिस हो सकता है।
हम्म।
तो इस तरह की चीज़ें हो सकती, पॉसिबिलिटी है, ये श्योर नहीं है कि हो ही सकता है।
हम्म। हम्म।
दूसरा है कि लोगों को हमारे सोसाइटी में ये होता है कि स्टोन्स छोड़ देंगे तो कैंसर डेवलप हो सकता है। तो कैंसर डेवलप होने में आपको टाइम लगता है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ईयर। कोई स्टोन्स पड़ा हुआ है, बिग स्टोन्स है, जैसे लार्ज स्टोन्स है, मोर देन टू सेंटीमीटर का स्टोन्स है और वो लॉन्ग टाइम के लिए पड़े हुए हैं, तो उसमें पॉसिबिलिटी होता है कैंसर डेवलप आफ्टर द ट्वेंटी फाइव ईयर.
डेवलप हो सकता है। अच्छा।
तो बड़े स्टोन्स को तो हम लोग सजेस्ट करते हैं कि आप सर्जरी करवा लें।
सर्जरी करा ली जाए। जी अ, ये भी बताइए कि रिकवरी टाइम की हम बात करते हैं, कितने समय में पेशेंट जो है अ, ठीक होकर घर जा सकता है सर्जरी में कितना समय लगता है?
देखिए, आजकल जो मिनिमल एक्सेस सर्जरी जो हो रही है, लेप्रोस्कोपिक सर्जरी, उसमें तो ट्वेंटी फोर आवर के बाद पेशेंट्स को लगता ही नहीं है कि उनकी सर्जरी हुई है।
हम्म। हम्म हम्म।
और मैंने पहले भी बताया था कि आपको सेवन डेज़ के बाद आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा कि आपकी सर्जरी हुई है या नहीं हुई है।
हम्म।
तो आप ये मान सकते हो सेवन डेज़ में आप कंप्लीट रिकवर हो जाएंगे।
ओके, रिकवर हो गए डॉक्टर साहब, ऑपरेशन हो गया, रिकवर हो गए। आप ये बताइए कि उसके बाद, क्योंकि गॉल ब्लैडर रिमूव कर दिया गया है उसका, तो कोई उसके बाद उसको कोई परेशानी, अ, कोई लाइफस्टाइल की परेशानी, किसी तरह का कोई बदलाव, क्योंकि वो ऑर्गन हटा दिया गया है उसके शरीर से, तो कुछ ऐसा आपने फील किया है कि होता है?
देखिए, ये कॉमन सवाल है हमारे ओपीडी में पेशेंट्स आते हैं सोसाइटी में कि गॉल ब्लैडर निकालने के बाद हमारे शरीर में कोई चीज़ें बदलाव तो नहीं आ जाएगी।
हम्म। हम्म।
पहले तो ये समझ लीजिए, गॉल ब्लैडर सिर्फ का काम होता है सिर्फ स्टोर बाइल को करना। जब भी आप फैटी फूड लेते हैं तो बाइल निकलती है और पाचन क्रिया को में इंटेस्टाइन में जाके पाचन करती है।
हम्म।
जब आप गॉल ब्लैडर निकाल लेते हैं तो लीवर आपको डायरेक्ट प्रोवाइड करती है बाइल को, तो आपके शरीर पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप बेफिक्र रहे हैं, आपकी लाइफ स्टाइल नॉर्मल रहेगी।
हम्म हम्म।
गॉल ब्लैडर जस्ट ये स्टोरेज का काम करता है, उनका कोई ज़्यादा फंक्शन नहीं होता।
लेकिन फिर कुछ तो प्रिकॉशन होंगी वो सर्जरी, कुछ प्रिकॉशंस होती हैं?
हाँ, प्रिकॉशन यही लेना होता है कि बस आपको इनिशियली सर्जरी कराने के बाद, क्योंकि गॉल ब्लैडर निकल गई है तो बॉडी को एडप्ट होने में टाइम लगता है, तो आपको कुछ दिनों पर, महीने दो महीने तक आपको फैटी फूड को अवॉइड करना है, आपको हेल्दी डाइट लेनी है, थोड़े बहुत मसाले वगैरह कम लेनी है।
हम्म हम्म। जी अ, ये भी बताइए डॉक्टर साहब कि कोई ऐसा पर्टिकुलर रिस्क ग्रुप है जिसमें ये स्टोन ज़्यादा पाया जाता है? आपने थोड़ा सा तो बताया था शुरुआत में कि प्रेग्नेंट लेडीज़ में और ये प, तो अ, और भी थोड़ा सा कि किसी को कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, किस तरह की कोमॉर्बिडिटीज़ होंगी?
हाँ, मैंने यस, देखिए जो जो कोमॉर्बिड डायबिटिक पेशेंट्स हैं उसमें गॉल ब्लैडर का फंक्शन जो होती है मोटिलिटी वो कम हो जाती है, उसमें गॉल स्टोन फॉर्मेशन ज़्यादा होगा।
हम्म हम्म। हम्म।
जैसे मैं स्पाइनल पेशेंट्स हैं, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के पेशेंट्स हैं, उसमें भी गॉल ब्लैडर की फंक्शन कम हो जाती है, उसमें भी स्टोन फॉर्मेशन होने के चांसेस होते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो ये सब भी एक एक्स्ट्रा है जो फोर एफ के अलावे ये सब पेशेंट्स जो होते हैं जो होने की संभावना होती है।
उनको भी होने के संभावनाएं रहती हैं। एक आम चीज़ मैंने सुनी है डॉक्टर साहब कि जब स्टोन रिमूव होता है किडनी में तो स्टोन रिमूव हो जाता है, पर आप गॉल ब्लैडर की बात कर रहे हैं तो उसको स्टोन को टेस्ट करने के लिए भेजा जाता है, ऐसा सुना। एक तो मेरा ये प्रश्न है कि वो क्यों भेजा जाता है और क्या ये ज़रूरी है?
हम्म, देखिए हम लोग गॉल ब्लैडर सर्जरी करने के बाद गॉल स्टोन्स और गॉल ब्लैडर को दोनों को हम भेजते हैं टेस्ट के लिए। गॉल ब्लैडर को इसलिए भेजते हैं कि उसमें कैंसर को रूल आउट करना होता है, किसी भी ऑर्गन निकाल रहे हैं।
हम्म हम्म।
और स्टोन्स को इसलिए भेजते हैं कि स्टोन को टाइप होते हैं, बहुत तरह के स्टोन्स होते हैं, ये कोलेस्ट्रॉल स्टोन है या पिगमेंटेड स्टोन्स है, मिक्स स्टोन है, उस चीज़ को डिटेक्ट करेंगे। कभी कभी उसमें में बैक्टीरिया भी ग्रो कर जाती है तो उस कल्चर को भी हम टेस्ट करते हैं।
तो वो टेस्ट होने के बाद जो ये जानकारी है वो पेशेंट को हेल्प करती है कि आगे वो अ, क्या खान पान करे या किस तरह से अपने को
नहीं, वो टेस्ट तो इसलिए करते हैं कि फर्दर मान लीजिए हमें डिटेक्ट हो गया कोई मैलिग्नेंसी हो गई तो फिर हम उस लाइन पे वर्कअप करेंगे।
हम्म।
जैसे कोई भी, भी स्टोन्स के अंदर में बैक्टीरिया आ गई, इन्फेक्शन है, तो हम उसके एंटीबायोटिक दे के उसको कवर कर देते हैं।
जी जी। डॉक्टर साहब मैंने अ, जैसे पहले भी आपसे पूछा था कि किडनी स्टोन और गॉल ब्लैडर स्टोन बहुत कॉमन है, तो किडनी का जब होता है तो वो दवाइयाँ भी आपने बताया, पानी भी पीना है, कुछ दवाइयाँ भी होती हैं, तो इस तरह की कोई दवाई गॉल ब्लैडर स्टोन को रिमूव करने के लिए आई है?
हम्म, हाँ जी, हाँ जी। देखिए गॉल ब्लैडर स्टोन के लिए कोई इतनी प्रूवन मेडिसिन नहीं है। कुछ मेडिसिन है जो कि 50% के अराउंड में ही हेल्प करता है, लेकिन उसके लिए लॉन्ग टाइम के लिए आपको लेना पड़ेगा, सिक्स मंथ टू मंथ के लिए।
हम्म।
लेकिन वो अफेक्ट करता है छोटी से स्टोन जो कि लेस देन फाइव मिलीमीटर के स्टोन्स होते हैं, उसी पे एक्ट करता है वो।
अच्छा।
लेकिन जो बड़े स्टोन्स हैं उसमें कोई आपको सर्जरी के लिए जानी होगी, वो मेडिसिन से नहीं जाएगा।
जी, तो आज श्रोताओं हमने बहुत सारी जानकारी प्राप्त की पित्त की थैली में पथरी यानी गॉल ब्लैडर स्टोन्स को कैसे हम उस उसका इलाज कर सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में रहे डॉक्टर शंकर कुमार गुप्ता, आप जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन हैं Indian spinal injury centre New Delhi में। और इसी के साथ हम धन्यवाद देते हैं डॉक्टर साहब आपको कि आपने समय निकाला और आप यहाँ आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने हमारे साथ साझा करी।
Thank you, thank you, thank you.
पित्त की थैली की पथरी का इलाज, अभी आप इस विषय पर doctor Shankar Kumar Gupta, general and laparoscopic surgeon, Indian spinal injury centre से ली गई ये भेंटवार्ता सुन रहे थे। आपसे बात कर रही थी शालिनी मित्तल।
आप सुन रहे हैं कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत।
स्ट्रोक किसी को भी किसी भी उम्र में हो सकता है, पर इसे काफी हद तक रोका जा सकता है, इलाज किया जा सकता है और इसे हराया जा सकता है। हर वर्ष 29 अक्टूबर को मनाए जाने वाले विश्व स्ट्रोक दिवस का उद्देश्य दुनिया भर में स्ट्रोक पर जागरूकता बढ़ाना और कार्रवाई को बढ़ावा देना है। स्ट्रोक पर अधिक जानकारी दे रहे हैं डॉ नितिन कुमार राय, आप एक न्यूरोलॉजिस्ट हैं।
स्ट्रोक एक ऐसी बीमारी है, एक न्यूरोलॉजिकल बीमारी है जो कि हमारे कंट्री में इसका जो है इंसिडेंस बहुत ज़्यादा है और ये काफ़ी इसको हम लोग अंडरस्टिमेट करते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्ट्रोक के साथ ये है कि कई बार पेशेंट्स को वो सिम्टम्स ही वो जब तक एनालाइज करते हैं काफ़ी लेट हो चुका रहता है। स्ट्रोक जो है एक न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है जिसमें हमारे ब्रेन के अंदर डैमेज होता है। वो डैमेज का कारण हो सकता है कि जो हमारे ब्रेन की जो हमारी नलियां हैं जो हमारे ब्रेन को सप्लाई कर रही हैं, या तो उसके अंदर कोई क्लॉट डिपॉजिट हो जाए जो कि नसों को ब्लॉक कर देता है, जिससे उसके एडजॉइनिंग एरिया जो ब्रेन को सप्लाई करते हैं, मस्तिष्क को सप्लाई करते हैं, उसमें डैमेज आता है। दूसरा कारण ये हो सकता है कि अगर जो ये ब्रेन को जो खून की नलियां सप्लाई कर रही हैं, ये अगर ये फट जाती हैं, सो उससे ब्रेन के अंदर रक्त का रिसाव होता है जिसको हम ब्रेन हेमरेज बोलते हैं। सो स्ट्रोक दो प्रकार के हो सकते हैं। एक होता है इस्कीमिक स्ट्रोक जो कि क्लॉट की वजह से ब्रेन की ब्लड सप्लाई रुक जाती है जिससे डैमेज आता है, और दूसरा हेमरेजिक जिसको हम ब्रेन हेमरेज बोलते हैं, जिसमें ब्रेन के अंदर जो है ब्लीडिंग होने से जिस ब्रेन के एरिया में जहां ब्लीड होता है वहां वो ब्रेन टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। सो, ये मेनली स्ट्रोक है और स्ट्रोक हमेशा सडनली प्रेजेंट करता है, इसका प्रेजेंटेशन हमेशा सडन होता है। स्ट्रोक के ढेर सारे कारण हैं। सबसे पहले कुछ ऐसे कारण होते हैं जिनको हम डॉक्टर्स ठीक कर सकते हैं या उसको कंट्रोल कर सकते हैं। कुछ ऐसे कारण हैं जिन पे हमारा कंट्रोल नहीं होता है, जैसे कि पेशेंट का अगर ओल्ड एज पेशेंट है, पेशेंट के generally if we talk about sex, जैसे फीमेल पेशेंट्स में comparatively after 75 risk of stroke बढ़ जाता है, ओल्ड एज में रिस्क ऑफ स्ट्रोक ज़्यादा रहता है। कुछ पार्टिकुलर रेस हैं और जेनेटिक्स भी है कि जेनेटिकल डिसऑर्डर होते हैं जिनके साथ स्ट्रोक एसोसिएटेड होता है। तो ये वैसी चीज़ें हैं जिनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। बट अब कॉमन चीज़ों की हम बात करते हैं जिन चीज़ों पे अगर हम उन पे अगर हम टाइमली उन चीज़ों को कंट्रोल करें तो हम स्ट्रोक को प्रिवेंट कर सकते हैं, जैसे कि डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, लिपिड लेवल बढ़ा होना, obesity, lack of physical activity, smoking, alcohol consumption. So ये ऐसी चीज़ें हैं, अगर इन पे हम फोकस करें तो इनको हम मैनेज कर सकते हैं। अगर ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है किसी को, सो उसको एंटी हाइपरटेंसिव देना है, उसको लाइफस्टाइल मॉडिफाई करना है ताकि रोज योगा एक्सरसाइजेस करे, वॉक करे, डाइट में हाई फाइबर होना चाहिए ताकि आपका बीपी कंट्रोल में रहे। शुगर है उसको हम डाइट से मॉडिफाई करते हैं और शुगर कंट्रोल करने की दवाइयाँ देते हैं, क्योंकि ऑल ओवर वर्ल्ड जो अगर हम हाइपरटेंशन, बीपी की बात करें और ब्लड प्रेशर की बात करें, सॉरी ब्लड प्रेशर और उसके साथ हम डायबिटीज़ की बात करें, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही रिस्क फैक्टर है स्ट्रोक के। साथ में ब्लड के अंदर चर्बी का बढ़ा होना, ओबेसिटी होना।
हम्म।
सो ये सारी चीज़ें जो है अगर इन पे हम फोकस करके, अल्कोहल कंजप्शन नहीं होना चाहिए, कुछ ऐसी दवाइयाँ जैसे कि कोई लोग ड्रग एडिक्ट हैं, कोकेन, एम्फेटामिन और ये सारे ड्रग अब्यूज़ कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सारे स्ट्रोक को प्रिडिस्पोज करती हैं।
जी।
तो हमारा मेन फोकस होना चाहिए कि अगर इन चीज़ों को हम कंट्रोल करते हैं, बीपी को, शुगर को, अपने लिपिड लेवल्स को, उसमें आपका भी कुछ मदद होता है और कुछ डॉक्टरों की मदद होती है जिससे इन चीज़ों को कंट्रोल करें, रेगुलर एक्टिविटी करें जिससे आपकी ओबेसिटी ना हो, सो उससे हम स्ट्रोक को प्रिवेंट कर सकते हैं। स्ट्रोक के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि uh, पहला तो अगर ये ओल्ड एज में इंसिडेंस ऑफ स्ट्रोक ज़्यादा रहता है, सो बचाव के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको रेगुलर अपना ब्लड प्रेशर, अगर after a particular age of 50-60 आपको रेगुलर अपना ब्लड प्रेशर चेक कराना है, अपने लिपिड लेवल्स देखते रहने हैं, आपको डायबिटीज़ तो नहीं है उसके लिए आपको अपने फिजिशियन से रेगुलर चेक कराना है। बाकी आपको रेगुलर योगा एक्सरसाइजेज, वॉक और साथ में अपने डाइट को प्रॉपर रखना है जिसमें घी, तेल, मसाला, नमक ये सब की मात्रा कम हो और कार्बोहाइड्रेट्स कम हो। और ये सारी चीज़ें हेल्दी लाइफस्टाइल के बाद अगर कोई आपको हार्ट की भी कई ऐसी हार्ट के ऐसे इश्यूज होते हैं जिसमें स्ट्रोक होने के चांसेस रहते हैं, जैसे जिसको हम लोग बोलते हैं एट्रियल फिब्रिलेशन, हार्ट के रिदम की गड़बड़ी उसमें, और या कई बार हमारी जो आर्टरी है ब्लड को सप्लाई करती है, इंटरनल कैरोटिड आर्टरी, उसके अंदर भी ब्लॉकेज होता है। तो अगर ऐसी भी कोई प्रॉब्लम है सो उसको कंट्रोल करना और उसके लिए पहले से ही ब्लड थिनर शुरू करना जरूरी होता है ताकि फ्यूचर में स्ट्रोक के रिस्क को कम किया जाए। स्ट्रोक जैसा कि स्ट्रोक का सबसे इंपॉर्टेंट जो फीचर है कि सडन स्ट्रोक सडनली आता है विदाउट गिविंग एनी प्रीमोनिटरी, कोई भी ऐसे सिम्टम्स जो स्ट्रोक आते हैं सडन आते हैं, उसमें ब्रेन के किस एरिया में डैमेज हुआ है उसके हिसाब से सिम्टम्स आना शुरू होते हैं। जैसे एंटीरियर सर्कुलेशन ब्रेन के आगे के भाग के जो है उसमें अगर स्ट्रोक हो, जैसे कि जनरली जो मोस्ट कॉमन स्ट्रोक्स होते हैं उसमें पेशेंट को एक साइड की कमजोरी आ जाती है, एक दाएं हाथ दाएं पैर की, साथ में फेस में वीकनेस आता है, आवाज का लड़खड़ाना, साथ में अगर सडनली आपको बैलेंस की दिक्कत हो रही है, आपके आंखों का सडनली विजन चला गया, साथ में कई बार होता है कि बहुत तेज चक्कर आना उल्टी के साथ और बैलेंस में दिक्कत होना। सो, ये सारी चीजें जो हैं स्ट्रोक के सिम्टम्स हैं। इसके लिए एक निमोनिक हम याद रखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बी फास्ट। बी से बैलेंस, ई से आईज में, मतलब अगर बैलेंसिंग में दिक्कत हो रही है, आंख से देखने में प्रॉब्लम हो रही है, एंड फास्ट will say F is facial weakness, A is arm weakness, S is slurring of speech, आपकी स्पीच में प्रॉब्लम हो रही है, then it is time to rush. अगर ये सारे सिम्टम्स आपको, ये जो बी फास्ट के जो सिम्टम हैं, तो आपको इमीडिएटली अपने नियर बाई हॉस्पिटल में जाना है, क्योंकि जो स्ट्रोक से प्रॉपरली इक्विप्टेड है, क्योंकि अगर आप इसका मैनेजमेंट आप घर में कुछ भी नहीं किया जा सकता। डिपेंडिंग अपॉन द, जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि स्ट्रोक किस प्रकार का है, क्या ये क्लॉट की वजह से है या ब्रेन हेमरेज की वजह से, सीटी स्कैन या एमआरआई के बाद ही पता चलता है। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बोलूँगा कि जो एक विंडो पीरियड होता है साढ़े चार घंटे का, जिसके अंदर अगर कोई पेशेंट्स स्ट्रोक के सिम्टम्स हमारे पास लेके आते हैं हॉस्पिटल में तो उनको क्लॉट डिसॉल्व करने की दवाई दी जाती है, क्योंकि इस दवा का काम साढ़े चार घंटे के बाद नहीं होता है। सो, इस वजह से जितना जल्दी वो दवा दिया जाएगा पेशेंट की हम मॉर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी जो फ्यूचर में उसके स्ट्रोक से कॉम्प्लिकेशन आने की जो स्थिति है उसको कम कर देते हैं। सो, इसी वजह से सारे श्रोताओं से मैं ये बोलना चाहूँगा कि कभी भी कोई जो स्ट्रोक के सिम्टम मैंने बताएं, अगर कुछ भी सिम्टम्स आ रहे हैं तो आपको इमीडिएटली अपने नियर बाई इमरजेंसी जहां स्ट्रोक की फैसिलिटी अवेलेबल है जाना है, ताकि वो दवाई साढ़े चार घंटे के अंदर जो दी जाती है दी दी जा सके। तो मैं सबको यही मैसेज देना चाहूँगा कि स्ट्रोक प्रिवेंशन में के लिए हम जो कुछ कर सकते हैं ताकि ये स्ट्रोक आने के रिस्क कम हो जाए। सो, अगर आपको पहले तो आप रेगुलर अपनी जो हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करें, रेगुलर एक्सरसाइज करें, वॉक करें, अपनी डाइट जो है न्यूट्रिशियस रखें और जिसमें high fibre, green leafy vegetables, fruits इनकी मात्रा ज़्यादा रखें। अगर आपको हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ है और लिपिड डिरेंज है तो ये सारी चीज़ें आप अपने फिजिशियन को दिखा के इसको स्ट्रिक्ट कंट्रोल में रखें। हार्ट की प्रॉब्लम है, रिदम की इश्यूज हैं, उनको मैनेज करें ताकि आपको फ्यूचर में इस जो डेंजरस न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है इससे बचाया जा सके।
अभी आप न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर नितिन कुमार राय से विश्व स्ट्रोक दिवस पर जानकारी प्राप्त कर रहे थे। आप इस कार्यक्रम में और क्या सुनना चाहते हैं, आप हमें लिख सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है health A I Delhi at gmail dot com. इसी के साथ आज का ये कार्यक्रम समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए नमस्कार।
अभी आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे थे कार्यक्रम स्वास्थ्य पत्रिका हमारी सेहत। कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।